Hi everyone, NK education channel पर आप सभी का स्वागत है। जैसे कि हर डिस्ट्रिक्ट में अपने अकॉर्डिंग वो वैकेंसीज शो कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के सभी ज़िलों में बारी बारी से केजीबी की भर्तियाँ हो रही हैं और उनकी विज्ञप्ति जारी हो रही है। जब भी जिस भी डिस्ट्रिक्ट में जो वैकेंसीज निकली हैं उन सभी का मैंने वीडियो बनाया है और उनका पीडीएफ भी शेयर किया है, ताकि कई बार ऐसा होता है बहुत से डिस्ट्रिक्ट हैं सिर्फ उनका नाम दिया गया है, पूरी विज्ञप्ति तक पूरा क्लियर कोई चीज़ नहीं हुई है, तो उसकी भी कितने डिस्ट्रिक्ट में ये वैकेंसीज आ चुकी है उसको भी एक वीडियो में मैंने इससे जो पहले मेरी वीडियोस थी केजीबी वाली उन सभी में मैंने उस चीज़ को भी दिखाया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कुछ दिन पहले ही एक और डिस्ट्रिक्ट का निकला हुआ था, इससे जस्ट पहले वीडियो होगी वो मेरी। अब आज जो यहाँ पर विज्ञप्ति निकली हुई है वो जैसा कि आप देख भी रहे होंगे, ये है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सर्व शिक्षा अभियान सीतापुर, यानी कि ये उत्तर प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से, सीतापुर से निकली हुई है। तो आप ऐसा नहीं है एक दूसरे में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आपके अगर अपने ही ज़िले में वैकेंसी है तो बेस्ट होता है कि आप अपने ही ज़िले में उसका आवेदन करें। इसमें लिखा हुआ है महानिदेशक स्कूल शिक्षा, ये सभी का एक लेटर की भाषा होती है, पूरा है। इसमें बस डेट अनिवार्य होती है, ये आदेश संख्या अनिवार्य होती है, ये है के जी बी वी का है, इसमें निर्देश दिए गए हैं, ये शासनादेश संख्या है इसका। अब इसमें जो मेन चीज़ें हैं, जैसे कि अब यहाँ पर है, यहाँ से इसको हम पढ़ते हैं, कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों में संविदा आधारित पूर्णकालिक शिक्षिका और अंशकालिक शिक्षिका एवं शिक्षणेतर कर्मी कर्मियों की नियुक्ति हेतु इच्छुक और योग्य अभ्यर्थियों से पंजीकृत डाक द्वारा कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समग्र शिक्षा जीआईसी कैंपस सीतापुर में निर्धारित प्रारूप पर 19 सात यानी कि 19 जुलाई इसकी डेट है, कितने बजे तक, शाम के 4 बजे तक निर्धारित शर्तों, जो निर्धारित शर्तें इसमें दी हुई हैं, एवं माननीय उच्चतम न्यायालय योजित अनुज्ञा याचिका, ये उनकी संख्या है, ये उनका प्रोजेक्ट का है। डायरेक्ट बनाम सरोज मारिया, ये इनका एक लंबित चला हुआ उसी का ये बता देते हैं। तो इसमें जो कि पंजीकृत डाक के अतिरिक्त अन्य किसी माध्यम से आवेदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। यहाँ पर ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, यानी आपको पंजीकृत डाक के द्वारा ही आवेदन को भेजना है। अब हम इसमें पद देख लेते हैं, शैक्षणिक योग्यता देख लेते हैं और आपका सब्जेक्ट देख लेते हैं। जैसे कि पूर्णकालिक शिक्षिका का है तो हिंदी संस्कृत में निकला है और एक इसकी आयु सीमा है, आप 25 से 45 के बीच में अप्लाई कर सकते हैं। अनारक्षित में निकला ही नहीं है, अन्य पिछड़ा वर्ग में भी नहीं निकला है और नहीं, ये अनारक्षित वर्ग में निकला हुआ है, ये यहाँ पर है। अनारक्षित वर्ग में दो है, इनमें अन्य पिछड़ा में भी नहीं है, अनुसूचित जाति में भी नहीं है, यानी कुल हो गया दो। अब इसकी योग्यता देख लेते हैं। ये यहाँ पर योग्यता है हिंदी एवं संस्कृत विषय से स्नातक, यानी आपका स्नातक होना चाहिए, और एन सी टी ई से मान्यता प्राप्त बी एड होना चाहिए, और एल टी एवं उच्च प्राथमिक स्तर का टी ई टी उत्तीर्ण होना चाहिए। तो ये इसकी अनिवार्यता है, जिसमें कि टेट दिख गया है, क्लियर है, आपका टेट होना जरूरी है। अब पूर्णकालिक जो दूसरा है विषय शिक्षिका का अंग्रेजी है, जिसमें आयु वही है 25 से पैंतालीस वर्ष की, अनारक्षित यानी जनरल में है ही नहीं, और अन्य पिछड़ा वर्ग में दो है जो ओबीसी से बिलोंग करते हैं, एससी का नहीं है। ये यहाँ पर टोटल दे दिया, यानी कि दो वैकेंसीज इसमें ओबीसी की निकली हुई हैं अंग्रेजी विषय में। और इसमें यहाँ पर योग्यता वही है आपका, जिस विषय में आप कर रहे हैं आपका स्नातक होना चाहिए, बीएड होना चाहिए और आपका टीईटी होना अनिवार्य है। अब आगे देख लेते हैं अगला विषय। ये यहाँ पर पूर्णकालिक शिक्षिका का ही है। इन्होंने वैकेंसी काफ़ी अच्छी निकाली हुई है, लगभग सभी से विषय हैं, तो ये हमने देख ही लिया था। अब ये तीसरा पॉइंट है पूर्णकालिक शिक्षिका, जिसमें गणित का निकला हुआ है, वही कर, यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल में पाँच सीट हैं और यहाँ पर एक सीट है, ये तीन है। इस प्रकार यहाँ पर टोटल सीट कर दी है। और यहाँ पर ये पीसीएम, ये आपकी योग्यता है जो कि गणित के लिए पीसीएम है, बीएड है और एलटी ग्रेड वाला और टीईटी है, ये सारी चीज़ें हैं। अगला है पूर्णकालिक शिक्षा विज्ञान का, जिसमें जनरल में छः सीट निकली हुई हैं और वही क्राइटेरिया है जो शैक्षिक योग्यता जो अनिवार्य है, जो ऊपर चला रहा है वही है। इसी प्रकार ये सारी चीज़ें आप देखते रहना, आप जिस विषय से बिलोंग करते हैं, जैसे पाँच में सामाजिक विषय का भी निकला हुआ है। अब यहाँ से शुरू हो जाता है अंशकालिक, यानी कि ये जो है जो अब तक थी पूर्णकालिक शिक्षिका की और यहाँ से है अब अंशकालिक शिक्षिका की। तो किस किस विषय में निकली है? शारीरिक शिक्षा में निकली है, एज का क्राइटेरिया वही है 25 से 45, तो ये जनरल में भी निकली हुई है और यहाँ पर एससी में निकली हुई है। और इसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, ये वाली क्वालिफिकेशन है प्रशिक्षित स्नातक, बीपीएड, सीपीएड, डीपीएड, यानी आप जैसे शारीरिक शिक्षा है तो आपका बीपीएड वगैरह यानी कि जो प्रशिक्षित कोर्स होता है वो करना अनिवार्य है। दूसरा है कंप्यूटर का, वही एज ग्रुप है, इसमें अनिवार्यता क्या है, कंप्यूटर साइंस अथवा स्नातक सहित D O E A double C या समकक्ष संस्था से यहाँ पर ये लिखा हुआ है, इस ये वाला डिप्लोमा आपका होना चाहिए। फिर अंशकालिक कला और क्राफ्ट वाला है, यही एज ग्रुप है सभी में, कला क्राफ्ट में इतना है। ये यहाँ पर आप अपनी शैक्षिक योग्यता देख सकते हैं कि क्या चाहिए। ठीक इसी प्रकार लेखाकार है। अब इसमें जो और चीज़ें हैं, क्योंकि इसमें बताया था ये तो हो गया शिक्षिका का। अब जो नॉन टीचिंग स्टाफ है उसका भी वैकेंसीज निकली हुई है। तो जो नॉन टीचिंग में है, मुख्य रसोईया है, यहाँ पर देखो ये लेखाकार का भी निकला हुआ है, जिसमें ये चीज़ें चाहिएंगी बी कॉम आप ये भी बता सकते हैं, और अगर आप में से भी कोई करना चाहे तो कर सकता है। इस ये डिप्लोमा होना चाहिए। एक एक सीट निकली हुई है जनरल और ओबीसी में, वही क्राइटेरिया है पच्चीस से पैंतालीस। अब देख लेते हैं नॉन टीचिंग वाला है, जो ये मुख्य रसोईया है, सहायक रसोईया है, चपरासी है और चौकीदार है। इन सब का एज ग्रुप भी वही है पच्चीस से पैंतालीस। कितनी कितनी वैकेंसी है, अगर आपके कांटेक्ट में कोई है तो आप उन्हें भी बता दीजिए। तो ये सामान्य निर्देश हैं, इन्हें ज़रूर ध्यान से पढ़िएगा। पीडीएफ बहुत बड़ा होता है, हम सारी चीज़ें पूरा डिटेल में नहीं पढ़ सकते, क्योंकि इतना पढ़ने में आप भी बोर बोरियत महसूस करते हैं, इतना बड़ा वीडियो हर कोई नहीं देख पाता है। तो इसलिए जो मेन मेन चीज़ें होती हैं वही मैं वीडियो में बताती हूँ। इसलिए हमेशा निर्देश ज़रूर पढ़ा करें कि निर्देश में क्या दिया हुआ। देखो एक तो जैसे कि चरित्र प्रमाण पत्र है, ये ज़रूरी होगा। डॉक्यूमेंट्स विद इन टाइम में पहुंचने चाहिए। आपकी एज की जो सीमा है वही होनी चाहिए, और जो डाक है वो भी रजिस्टर्ड होना चाहिए। ये उसकी वेबसाइट है, ये आप देख सकते हैं। विज्ञप्ति से संबंधित आवश्यक जानकारी, आवेदन पत्र और जितनी भी जो जानकारी है वो इस वेबसाइट से आप प्राप्त कर सकते हैं। और साथ में आप ये इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, और एक एक पॉइंट को आप ध्यान से स्टडी करना कि आपसे कौन सा पॉइंट बिलोंग करता है, क्योंकि जितने भी पॉइंट हैं सब में बहुत वेरिएशन होता है, कोई पॉइंट किससे बिलोंग करता है, कोई पॉइंट किसी से बिलोंग करता है। तो इसलिए आप स्क्रीनशॉट ले लें और इस पूरे को अच्छे से ध्यान से इसको पढ़ लें पूरे को, इसे उसके बाद ही आप अप्लाई करें। और हाँ, एक बात और बता दूं आपको, जो ये वैकेंसी है, ये जो भर्ती है, ये संविदा पर होती है। और ऐसा नहीं है लेकिन संविदा का मतलब कि आपको ये निकाल दिया जाएगा जब तक आपके पास परमानेंट जॉब नहीं है। हर कोई चाहता है कि परमानेंट गवर्नमेंट जॉब हो, लेकिन जब तक नहीं है एक बेस्ट ऑप्शन है, बढ़िया है, आप लगे रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एक सेशन के लिए तो पूर्ण है, कोई नहीं हटाता उससे पहले, और सैलरी भी अच्छी खासी देते हैं, और आप अप्लाई करते रहिए, जब परमानेंट जॉब मिल जाए तो ठीक है, वेल एंड गुड है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you. और चैनल अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you and thanks for watching.